तो फेले स्टेंट्स वेल्कम बैक वाज़ों को जो कोजिंग क्लासिस इस ट्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम लोग इसक्रस करने वाले हैं एक्सराइस थ्री एच के बचे हुए क्वेस्ट उब लेते हैं आज की वीडियो का पहला पेला प्रेस्ट नेंबर वुल रहा है हैं कि यह जो गिवर नंबर है पॉर्फेक्ट स्क्वाइर बन जाए तो वैसे स्ट्रेंट्स इस टैबी क्वेशन समने कई सारे करा दी हैं आप लोगों को तो आप लोगों को आता ही होगा फिर भी रिवीजन के तौर पे हम यह क्वेशन आपको दुबारा बता दे रहा है सबसे पहला काम हमें करना क्या है इसका स्क्वाइर रूट फाइंड करना है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से देखे भी यह लिखा हुआ हमने पास 15370 स्क्वाइर रूट निकालने के लिए मैंने बताया था कि सबसे पहले हमें प्यारिंग करनी होती है यहां पर से बन उन जाएगा तो यहां पी आगया वन जिरो हो गया सिफ्टी यहां पर आ गया अगर आप यहां पर रखेंगे तो 21 बन च्विटी वेटीन आजाएगा उपवनी किसी बहुत छोटा है अगर तू रखेंगे तो तूसा 44 हो जाएगा अभी भी छोटा है थ्याइप रोखेंगे तो 69 आजाएगा तो Вी टाम ।प में ज्यादा हो रहा है तू- टाम किसी डिवाइप करेंगे 22 टूसा हो जाएगा 44 सब्ट्रेक्ट कर देंगे 13 से 4 गया बचेगा 9 और यहां पर टू एड कर देंगे तो हो जाएगा 24 इसके बाद नेक्स पैर अपने पास रखा हुआ है सेवेंटी नेक्स पैर हम लोग ने कॉपी कर लिया इसके बाद कर देंगे तब पर्फेक्ट स्कॉयर नहीं है ना तो इसका मतलब एक्जैक्ट वैल्यू तो नहीं मिलने चाहिए तो 24 है है और वर्राइड कर दिया जो हो श्यूटक गया 274 और सबते हो कर बटारेंगा तेन से नाइन जाएगा वान बचेगा शिक से चूसराइक कर देंगे वोर आजाएगगा और नाइन से सब्ट्रैक करने पर मिल जाएगा ठीमिली हमको 241 और देखें इतना तो रिमेंडर बच गया और पता करना था कि कितना नंबर इसमें एड़ कर दें तो अगर हम यह पता करना यह कौन सब्सक्राइब करना चाहिए तो हमें इतना काम करना पड़ाएगा जो भी नंबर यह मिला इसमको मिल यह 123 तो अगर आप चान्ट इसको ऐसे निखा सकते हैं कि यह जो नंबर है 15370 यह ग्रेटर है किससे 123 स्कुर्ण से ग्रेटर है यह नहीं इतनी बात आप क्लियर के लिए हमको क्योंकि देखिए वर्यमेंडर बच रहा है 123 तो अगर यह लेस है इतना तो अरड़ी है और एड़ जब करेंट वेल्यू बढ़ेगे तो बढ़ेगे तो 124 तक हमें पहुंचना होगा ठीक है तो लिक सकते हैं the required number that should be added the required number that should be added required number जिसको add किया जाना चाहिए equals क्या हो जाएगा whole square of 124 124 के square में से subtract कर देंगा 15370 हमेशा इतने बाद याद रहिए कि आपको simply divide करना जब remainder आ जाते है तो उसको बना रहें दीजिए हमें remainder से कोई मतलम नहीं अगर subtracted का case होता किसी remainder को हमें इससे subtract कर देना था और हमें answer उसका मिल जाता लेकिर अभी added वाले case में क्या करना है जितना यह number आया है उससे ज्यादा 123 आया है यहां पर 4 आ जाएगा 2 हो जाएगा 1 हो जाएगा आ जाएगा अपने पास यहां पर 6 9 8 17 4 3 12 1 13 केरियों 1 2 2 4 & 5 यहां पर 1 1 5 3 7 6 1 5 3 7 6 माइनस 1 5 3 7 0 डिफरेंस आ गया 6 का ही होगे इसका answer मतलब है कि अगर हम लोग गेवेन नंबर में 6 एड़ कर देंगे तो यह गेवेन नंबर कौन सा 1 5 3 7 0 एक perfect square बन जाएगा उमेद कर देंसे questions समझ में आ गए होंगे बढ़ते हैं questions में आ गए question number 13 स्क्वार रूट अब 0.9 अब की बार हमें 0.9 का square root निकालना है तो यहां पर हम लोग इसके कुछ pair बना लेते हैं भई three pairs बना लिए pair बनाना मैंने आपको बहुत अच्छे सिखाया हुआ है स्क्वार रूट सब कुछ मैंने आप बहुत अच्छे से explain कर दिया है यहां पर दुबारें questions को बताने का सीधा से मतलब है कि हम चाहरें कि आपका अब अगर आपको इसके स्क्वार निकालना तो पर डेसिमल को यहां पर रख दीजिए आप इसके बाद नाइंटी फॉस्पेर को लिजिए नाइन नाइन जा एटीवन देखिए यहां पर आ जागा नाइन जाटीवन सब्सक्राइब कर देंगे तो नाइन बच जाएगा नेक्स पर कॉपी कर लेंगी यहां पर जाएगा नाइन नाइन एटीन अब देखिए लिए कितने टैप से डिवाइट हो सकता है नाइन हंडर यहां पर है और यहां पर फाइव रख सकते हैं बसे हम लोग तो अगर अब यहां पर जाएगा नाइन हंड्रेट ट्वाइब करेंगे इसको हम लोग फॉर फॉर लोटा शिक्स्टीन धियू अन फोर अच्टी थी कैरी आउन थी वर वन जाएगा तो 164 बच जाएगा रिमेंड्रेंस में फॉर हम लोग रोड कर दिया तो यह हो जाएगा ओन कि अब स्टेंट्स नेट्स फिर कोपी करते हैं तो हो जाएगा 00 इस पर अब देखते किते डाइम्स डिवाइड हो सकता है यहां पर तो कि यहां पर अगर हम लोग 6 रख कर देखें तो हो जाएगा अपने पास 1886 इंटु 6 हो जाएगा 6 इंट इसक्स करी ओन 3 और 6 8 48 51 करी ओन 5 648 48 और 553 करी ओन 560 6511 तो कुछ सफिशेंट वर्क होने वाला है नहीं इसको 7 ताइम्स नमें पर करना पड़ेगा है तो सब्सक्राइब करेंगे इसमें तो 1887 इंटु 777 जा 49 केरी ओन 4 7 इंट से 56 और 460 करी ओन 6 7 इंट से 56 और 6 62 के 776 13 13 209 तक्रीब यह एट टाइम्स और डिवाइड हो जायागा और और ऑप्शनल क्वेस्टन है तो 0.948 ही इसका अंसर लिखा जा सकता है कितना फिट 0.948 लेकि ऑप्शन दिया गए इस्ट्वेंट सापको उसमें केवल आंसर दे रखा है 0.94 क्योंकि इसके पॉइंट के बाद में डेसिमल के टू क्लेसिस तक ही आंसर निकाला है ठीक है अगर उसने डेसिमल के टू क्लेसिस तक आंसर दिया है तो आपको भी इससे किसे गलत बात है तो यह तो हो गया स्ट्वेंट अब बढ़ते हैं हम लोग क्योश्चन नंबर फॉर्टीन की तरफ क्योश्चन नंबर 14 में और स्कॉर्ट आंफ फाइन करिए किसका जिरो पॉइंट वन पका तो जिरो पॉइंट वन के इसकूर पता करना है हम लोग कोशित करेंगे कि डेसिमल के बाद में थ्री प्लेस तक पता करें तो तयार करने ही पड़ेंगे कि हमने तयार कर लिए थ्री पेर्स को और इसको फाइंड कर इसके बहुत हमें एरेंज कर गया रखना पड़ेगा तो जिरो पॉइंट हमने डेसिमल हटा दिया हमको मिल गया 10 अब 10 क्या सपास कैसी वेल्यों मिल सकती हमको तो थ्री इंटू 3 करना पड़ेगा तो यहां पर लिदिया 3 यह भी हो गया 3 यह हो गया 3 3 9 सब्ट्रैक्ट कर दिया वन आ गया यहां पर 3 एड कर देंगे तो हो जाए गया 62 आगया सब्ट्रैक्ट कर देंगे बचेगा 39 नेक्स पेर हम वोगना कॉपी कर लिया अब देखें कितने टांस डिवाइड हो सकता है तो 66 36 मेरे बाट 6 के आसपास हो जाना चाहिए तो 626 इंटू 6 636 क्यालियों 3 627 15 क्यालियों 1 66 36 137 तो 3756 आगया जो कि सफिशेंट वैल् सब्सक्राइब तो यह हो जाएगा 3756 सब्सक्राइब करते हैं 106 गया 4 और 9 से 5 जाएगा बच्चे का 4 यहां पर 8 से 7 जाएगा 1 144 रेमेंडर आ गया वैसे भी हमें डेसिमल के बाद में 30 तक फाइंड करना था वह हो चुका है तो इसका आंसर आजाएगा 0.316 और स्ट्रें सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको NCRT मैट्स की स्टडी करनी होगी उसके बाद आप एडिशनल बुक्स जैसे आडिक शर्मा यारे सगरवाल की स्टडी अगर करते हैं तो मैथमेटिक्स आपकी बहुत स्ट्रॉंग हो जाएगी क्योंकि NCRT जो है वह आ सब्सक्राइब करें यहां पर आपको NCRT मैट्स की स्टडी कर आए जाएगी साथी साथ आरे सगरवाल मैथ क्लास 9 और 10 के लिए आपको DRS क्लासे में मिलेगी सब्सक्राइब की वीडियोज हैं वह आपको हमारे इसी चैनल एजक वोजिंग क्लासे में मिल जाएंगी नाइंथ और 10 के आरे सग्वाल की स्टडी के लिए आपको DRS क्लासे स्टडी करने पड़ेगी ओके स्टेंट्स चले भें तो अभी तो क्शन 14 तक हो गए पढ़ते है है फ़ीजन में आगे इसको एसके दोनों मृटिप्लाय में लगाने के बाद में मल्टिप्लाय में राइट कर देंगे तो इसली यह स्वर्म हो जाएगा तो दीए इसको इसे लिखा जा सकता है जी जीरो पॉइंट नाइन इंटू बन पॉइंट इस मुल्टिप्लाए करा दिया तो हो गया रूट में 1.44 इसका पॉइंट हटा लेते हैं तो यह हो जाए कि 1.44 था अपन पॉइंट यहां हो गया 120 इसके बाद लग गया डेसिमल हटा दिया तो यह बन जाया गा स्कॉयर रूट ओफ 144 अपन स्कॉयर रूट ओफ 100 ठीक है एक तरी को मल्टिप्लाइ कराते तो वह थोड़ा सा डिफिकर्ट प्रोसेस होता यह परहाल इजी प्रोसेस है अब देखिए 144 का स्कॉयर रूट होता है 12 और 100 का स्कॉयर रूट होता है 10 मैंने आपको दो तरीके से इसको बताया था कि अगर 12 का स्कॉयर 144 है तो हम लोग इसको ऐसे भ स्कॉयर रूट फाइंड करेंगे तो भी 10 हो जाएगा क्योंकि स्कॉयर और स्कॉयर रूट एक दूसर के रिवर्स प्रोसेस होते हैं तो देखिए तो यहां पर के ट्वेला पॉंट टेल डेसिमल लग जागा तो वन पॉंट पॉंट पीस का हो जागे सिंपल यांसर बहुत स्कॉयर रूट हो गया यहां पर 10 तो ट्रेंट से डिवाइड कर देंगे 1.2 आजाएगा अब आते हैं स्कॉयर नमर्स इक्स्टीन पर देखते हैं क्या क्या रहा है अब देखें यहां पर इसके पहले क्या देश्टेट्स जो क्वेशन समय ने बताया थे वहां मैंने एक लिए बता दिया था कि अगर कभी भी आपको इस तरह की के स्कॉर्ण करने हैं पहले यह देख लीजिए यह दोनों जो नमबर दिये गए हैं किसी कॉमन नमबर से सब्सक्राइब हो रहें तो पहले उनको सिंप्लिफाय कर लिए उसके बाद इनकी वेलिए कर लिए तो यहां पर दिया हुआ है आप उन में 128 हमने राइट कर लिया कुए कि देखे शर्ट जब पूरे में लगा था तूह हम लोगन दोनों में अलागलाग अप्लाय कर लिया था तो वैसे धोनों अलागला इसकंवरूट Together फॉर से डुए और थॉनपने सब्थेल्त इफोर अपॉन फूर तो नाइन इस्क्वारट अलग लगा दिया फूर में स्क्वार रूट अलग हम लगा दिया है तो 9 का स्क्वारट होता है 3 4 का स्क्वारट होता है 2 अब देखें वे 2 से अगर 3 को डिवाइड करते हैं तो 1.5 इसका अंसर आजायागा ठीक है आप सिंपल है डिवाइड कर ले रहा आंसर मिल जाएगा आपको अपड़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नमबर 17 की तरफ क्वेश्चन नमबर 17 कह रहा है स्क्वार रूट ऑफ 2 होल 1 अपॉन 4 अस्टेंट से सारे क्वेश्चन बेहद आसान हैं कि अब आपका रिवीजन अच्छे से हो जाए इसलिए हमें एक्ससाइज भी करानी होती है यह होजाएगा 4 2 8 1 9 कि वोजाएग הה है डिवीं और डिवालिए करें स्काइगा इसका अंसर कुछ bit डेसिमल में वैए्ट ना देखे यहां पर अकॉन में वैई तो उसका यह वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा और अगला वाला वाला सेवेंडीन उसमें भी आंसर त्रीपाइट होगा है अब की बार उसमें ऑप्षेंड डेसिमल के फॉर्म में नहीं दिए ठीक है ना आप इसको ऐसे कैसे कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आप लोग रोई कीसिए आप और को ओर आप करते हैं और अगर आप अप और नमबर के सक्वाइर करते हैं तो आपको ऑड नमबर दो जैसे उसने पूछा कि इनमें से कौन से नमबर पर ऐसा है जोकिक फिपेंग नमबर करें स्वाइल है जहां पर развит0-5rão इइन विपेंग है तो यहां पर 246 या 8 होता है या फिर क्या सकते हैं कि और नंबर के अगर बात करें ऐसे नंबर जिनके यूनिट डिजिट में 13579 होता है उनको लोग और नंबर बोलते हैं फिलाल उसने बात इवन की करी ती तो इवन में 196 आ गया नंबर में कह रहा है उसने बोला है यह जनमना इभी तो इसको और नंबर करने से और ऑडम्र ही मिला गा इसे ब्हुत कर लेए कौंसा कर ले कौन तो बर 2022i 9 है यह होड है कि लास्ट मिस्के नाइन है इसका सी और करेक्ट हो जाएगा और इस तरीके से स्ट्रेंड्स यह एक्सरसाइज भी फिनिश हो गई अब मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में जिसमें लोग सौलब करेंगे सी सी टेस्ट पेपर को और सी सी टेस्ट पेपर जो देश्टेंड्स उसमें ज्यादा तर क्योशन एक्सरसाइज इस के ही होते हैं अगर आप चाहेंगे तो खुद से लगा सकते हैं लेकिन फिर भी हम आपको रिविजर कराने के लिए उसका वे सुलेक्शन प्रोइट तो बने रही है जो कोचिंग क्लासिस के साथ में और साथ ही साथ डियारेस क्लासिस को भी सब्सक्राइब करिए जिससे कि आपके मैथमेटिक्स और भी जादे स्ट्रॉंग हो सकें